नमस्ते आप सभी को सौगत है मेरे चैनल पर आज मैं फिर से एक न्यू रेसिपी लेकर आई हूँ आप सब के लिए मैंने कुछ न्यू एक्सपेरिमेंट किया है अपने रेसिपी पर इसलिए आप सब को मेरा वीडियो अंत तक देखना होगा आज मैं बनाने जा रही हूँ मतन पलाओ वो भी अपने स्टाइल पर मैंने लिया है एक केजी मतन और पास्टो ग्राम बासमती चावल मैंने मतन को अच्छे से धो कर रख दिया है और चावल को भी मैंने धो कर भीगो कर 30-40 मिर के लिए रख दिया है अब मैं मतं को direct cooker में cook करूँगी उसके लिए मैंने कुछ मसाले के पोटली बनाई है मैंने एक कपड़ा लिया है अब उसमें मैं सारा मसाला डालूँगी जैसे की दो टेबल स्कूल धनिया, दो टेबल स्कून स्वाफ, एक टेबल स्कून जीरा, एक बड़ी जावेत्री, दो बड़ी इलाइची, लॉंग, डालचिनी और दो स्टार एनिस डाल कर मैं पोटली बना लूँगी इस पोटली को कुकर के अंदर रख दूँगी फिर मैं सारा मतन उसमें डाल दूँगी उसके साथ में एक इंच अद्रक और छे साथ लसून के कलियां भी डाल दूँगी और उसमें दो गलास पानी डाल कर मैं फिर कुकर को बंग कर दूँगी और मैं उसमें पांच सीटी तक होने दूँगी तब तक मैं दूसरे गैस पर चावल के लिए गरम पानी करूँगे पानी गरम होते ही मैं उसमें खड़े मसाले डालोंगे खड़े मसाले में डालचिनी, लौंग, एरैची ये सब डालने के बाद मैं उसमें दो चमाच नमक डालोंगे अपने स्वाद उनसार, उसके बाद मैं बसमत्ती रैस डालोंगे चावल डालने के बाद मैं आधा नेंबू भी डालोंगे, मतलब उसका रस डालोंगे नेंबू का रस डालने से रैस खिला खिला और सफेद दिखता है अब मेरा चावल रेडी हो चुका है अब मैं दूसरे जाली वाले बर्तन में उसे निकाल दूँगी और राइस को थंडा करूँगी अब मेरा चावल तयार हो चुका है अब मुझे मतन बनाना है मैं आप कुकर से मतन निकाल लूँगी और पानी को भी अलग कर दूँगी अब मतन को पकलने के लिए मैंने कड़ाई लिया है गरहाई को गारम अलई डालूई और एक स्पून घी भी डालूँा अजिता कि घी का खुदबू आये अब मैं उसे निकाल दूँगे अलु निकाल देने के बाद मैं उसमें कुछ खड़े मसाले डालूँगी जैसे की लॉङ, इलाइंची, डालचिनी ये सब डाल कर थोगा भूनोंगी भूनने के बाद मैं उसमें कटे हुए प्याच भी डाल दूँगी प्याज डालने के बाद मैं उसे भी भूनूंगी, अच्छे से भून जाने पर मैं उसके बाद दो टेवल स्पून अद्रक रसून का पेस्ट भी डालूंगी, अब अद्रक रसून का पेस्ट जो मैं डाली थी उसी भी अच्छे से भूनूंगी, भून जाने के बाद उसमें स अब तमाटर को भी 7 दे भूनेंग। और उसमें 7-8 हरे मिर्च दूनेंगी, और अपने स्वादन सार नमक भी डालूंगी। उसके बाद भी भूनेंगी। तमाटर गल जाने के बाद मैं उसमें हाफफ बही डालूंगी। नहीं डालने के बाद मैं उसके अच्छे से घुनूँगी और फिर मैं उसमें धनिया पत्ता पी डालकर घुनूँगी उसके बाद मैं उसमें दोर टेबल स्पून गरम मसाला डालूंगी और एक टेबल स्पून सफेज बोल प्रीज भी डाल दूंगी और अच्छे से मिला दूंगी अब मैं सारे मसाले को मिक्स करूंगी मिक्स करने के बाद जो पानी मैंने अलग करके रखा था मतन से वो पानी मैं इसमें पूरा डाल दूँगी अब पानी कम होने का वेट करूँगी पानी कम होते ही मैं उसमें जो चावल मैंने थंड़ा करके रखा था उसे मैं उसमें पूरा डाल दूँगी मैं डूसरे गैस पर एक पैन रख कर उसमें दो प्याज भूनेंगी golden brown होने तक प्याज golden brown हो गया है अब मैं उसे उसके उपर चावल के उपर गानिश कर दोंजी और कुछ धन्या पत्ता भी उसके उपर गानिश कर दोंजी अब मैं धक्कन बन करके उसे पास गस्मिट के लिए दम में छोड़ दोंगी लो फ्लेम में फ्रेंज मैंने चावल को अलग बनाया था और मतन को अलग यह मेरा निवन एक्सपेरिमेंट था मेरे रेसिपी पर अब मेरा मतन पुलाव रेडी हो चुका है सर्फ के लिए यानी अधूरा ही है इसलिए चलिए आप जटपठ रायता भी बना लेते हैं रायता बनाने के लिए मैंने दो खीरे लिये हैं दो खीरे को धोकर अच्छे से छील कर उसका कदुकस कर दिया है कालन नमक भी डालूगी और उसके बाद भूना हुआ जीरा को मैं भून के रखा था उसका मैं पौडर बना कर उसमें मिक्स करों गी और उसके बाद मैं उसमें पानी भी डाल दूगी पानी डाल कर तुरा अच्छे से मिक्स कर दोंगी अब हो गया जटपड़ सा मेरा रायता तयार तो फ्रेंड्स अब मेरा रायता अब मतन प्लाओ रेड़ी हो चिका है सर्फ के लिए आप लोग भी आये और टेस्ट कीजिए मेरे रायता अब मतन प्लाओ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज शेर और सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को तबादेना धन्यवाद